दोनों टीम्स के लिए ये तकरिबन करो या मरो का मुकाबला है हर्याना अगर हारे और दिल्ली आज जीते तो हर्याना प्लेओफ में नहीं जा पाएंगे साइरन की आवाज याने के कठें परिचा लेकिन सौफी सभी अंगों के साथ उपीव श्रीकांत जादवी और यहां नमीन पहुंचे हैं डूर डाइने अलका साच जग अचानक रूके और लेफ्ट कॉर्णर सचन को बाहर कर दिया इस बार लॉबी में गए इससे पहले हैंड टच किया और होने एक ही पॉइंट उनको मिला है यूपिका पॉइंट प्रेकर तो पॉइंट और मिले अग्या यह कुफानी सूपर रेड होगी अग्या विकास कंडोला थी नमीन कुमार रेड पर आम तोर पर सब चाजूप की तरह अंदर आते हैं और पहत्तर प्रदर्शम करके जाते हैं इ देशने देशने ओस्के बाद जीवा ने सपोर्ट किया नीदेश पहला तच गया और उसके बाद डिफेंस ने बिल्कुल समय पराकर कार्ण कर दिया और सचिन को पॉइंट लेना ही होगा प्लाग करने की कोशिस थी कैप्स मिले सचिन को कामयाब हो गए बड़ी कामयाबी जूपी का डेफेंस अतना अच्छा नहीं खेल रहा जितनी जरूरत थी लेकिन जूपी के रेडर्स में थोड़ी सी बहतरी दिखाई है अगर ऐसा नहीं कर पाएं तो हर्याना की मुश्किलें इसी लम्हें से बढ़ते वागी है वोनस जरूर मिल गया है इनको लेकिन विरोधी को टच क्या करेंगे टाइम निकलता जा रहा है तीस से ज्यादा प्ले नहीं सकते जीवा का ब्लॉग हर्याना ओलाउट जरूर लेकर के आए लेकिन अलग सिमल गई यूपी यूद्धा को राकिश भाई यूपी के पास लीड आ गई है अच्छा सा मुहिक टेकल है श्रीकाद दूसरी बार आउट हुए है झाल गई है तो गई बार आवरी पर आया पकिक लगाई नवीद पूरे पार आइपन इस अफिर्ट काईश्य ने पूरे नवीदेंस के साथ लेफ्ट कोईस है लेफ्ट गार से शचें को बाहर गर लिया यूद्धा बाहर ब़्या या क्या कर लेगा इए टा यू आरूत न प्रशांत राइज ज्यादा बोनस पर खेले हैं आज लेकिन यहां बोनस नहीं मिलेगा तुकि पांच डिफेंडर हैं हर्याना के पास इसलिए आप प्रशांत राइज अंदर गए अच्छा डबल पाइज पे अटैक किया कुल दीप में पीसरी कामयाभी है कुल दीप के यह आउट हुए तीसरी बार शिकार हुए हर्याना की दमतार वाप्सिंगा बिगुल है यह अगर यह आउट हुए तो भी जीतेंगे हुए अगर आउट है अगर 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 पॉइंट मिला लेकिन पैज मिला है यूपी को यूपी में हर्याना को एक पॉइंट से हराया है